नमस्कार दोस्तों, स्वागत है नई वीडियो में। दोस्तों हम आ चुके हैं यूपी की Lucknow में। तो देखिए यूपी का आज मैं ब्लॉग बना रहा हूँ। यूपी में क्या-क्या दस सालों में हुआ है, आज हम देखते हैं कितनी तरक्की हुई है। तो दोस्तों जैसे ही मैं रेलवे स्टेशन के बाहर निकला, यहाँ देखिए कूड़े का ढेर लगा हुआ है, सारे चारों तरफ कचरा ही कचरा। ये है चारबाग मेट्रो स्टेशन के बिल्कुल नीचे, और यहाँ पे काफ़ी ट्रैफिक भी है। और यहाँ देख सकते हैं कितना सारा यहाँ पे कबाड़ पड़ा हुआ गंद है, इसी पे लोग चल रहे हैं, थूका हुआ है। तो रेलवे स्टेशन के बाहर और मेट्रो स्टेशन के नीचे तो कोई सफाई नहीं दिख रही मुझे, यहाँ पे कुछ भी साफ नहीं दिख रहा है। और इसके बाद में यहाँ पे देखिए ट्रैफिक इतना है कि पैर रखने की जगह नहीं है। यह है चारबाग रेलवे स्टेशन Lucknow का हाल, जो यूपी की राजधानी है। अब हम मैं आ चुका हूँ बस पे। आगे चलने के बाद मुझे काफ़ी अच्छा व्यू मिला। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें, ऊंची सोसाइटियाँ दिखाई दे रही है। और एक जैसा मेट्रो सिटी होना चाहिए Lucknow में वैसा दिख रहा है। बड़े-बड़े यहाँ पे मॉल बने हुए हैं। तो Lucknow तो काफ़ी डेवलप लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है Lucknow में काफ़ी बड़ा शहर बन चुका है। और उसके बाद में देखिए यहाँ पे बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें, यहाँ पे सोसाइटी फ्लैट बने हुए हैं। उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ की सड़कें देखते हैं। सड़कें काफ़ी अच्छी हैं Lucknow की, काफ़ी अच्छा बना हुआ, गाड़ियाँ चल रही हैं। उसके बाद में Lucknow से हम बाहर निकल चुके हैं। अब आ गए हम शाहपुर, यानी कि अब आ चुके हैं बाराबंकी में। अब बाराबंकी टोल टैक्स देने के बाद जैसे ही हम सड़क पे आए, देखा यहाँ पे सिंगल रोड बनी हुई है, एक ही रोड पर लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। ये है एनएच नेशनल हाईवे, और ये देखिए नेशनल हाईवे है, ये, ये है अपना यूपी का। तो यूपी के राजधानी से निकलते ही यहाँ पे सड़कें जो आ गई हैं, नेशनल हाईवे जो है वो पतली पतली, एक ही सड़क पे लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। तो अब यहाँ पे हम तो हमारी बस आ चुकी है रेस्टोरेंट पे। तो यहाँ का रेस्टोरेंट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे काफ़ी कुछ खाने के लिए है। तो यहाँ पे बस रुकी हुई है, देख सकते हैं ये है बहराइच के लिए। अब मैं बहराइच के लिए निकल रहा हूँ। यहाँ का भी देखते हैं सड़कें कैसी हैं। तो अब यहाँ पे हम कुछ खा लेते हैं। देखिए रेस्टोरेंट पे आके मैंने यहाँ पे कुछ खा लिया है। उसके बाद में अब हम चलते हैं बहराइच की तरफ। बहराइच जिला आ गया है। तो दोस्तों Lucknow की सड़कें तो काफ़ी अच्छी हैं, एक डबल रोड है वहाँ पे। Lucknow के बाद बाराबंकी, बाराबंकी के बाद बहराइच रोड जो ये है, यहाँ सब पतली रोड है, एक ही सड़क पे लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। तो योगी राज में दस साल में अभी तक कुछ भी काम नहीं हुआ है यहाँ पे। यूपी ब्लॉग देखने के लिए लाइक चल। तो दोस्तों यूपी के बहराइच, बाराबंकी किसी भी ज़िला में सड़कें अच्छी नहीं हैं। ये सिंगल रोड ही है जिस पे लोग आते हैं जाते हैं। सिर्फ चौराहे को कहीं-कहीं पे बढ़िया बनाया हुआ है डबल करके, बाकी दस सालों में योगी राज में कुछ नहीं हुआ। जैसा अखिलेश ने यादव ने छोड़ा था वैसा ही आज भी।